Hello guys, welcome back to the class. I am Shubham Haju, your faculty for general studies. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हम एक एमसीक्यू सीरीज कर रहे थे डिस्ट्रिक्ट के ऊपर और आज आपकी जो डिस्ट्रिक्ट आती है वो आती है डिस्ट्रिक्ट GANDERBAL, जिसको हम JK 16 RTO registration number से जानते हैं। ठीक है, अगर आप जानते होंगे ये वही GANDERBAL है जहां पर हमारा फेमस माता खीर भवानी टेम्पल भी पड़ता है। ठीक है, तो चलिए आज हम इसी डिस्ट्रिक्ट को करते हैं और अराउंड 35 MCQ questions हैं, तो चलिए उसके बारे में करते हैं। ये आ गया हमारा क्या कहते हैं GANDERBAL. ठीक है, चलिए, और GANDERBAL के बारे में अगर आपको पता होगा ये सिंध नाले के लिए बड़ा ज्यादा फेमस है। मानसबल लेक यहाँ पर आती है, विशनसर लेक हमारी यहाँ पर आती है, यमसार लेक हमारी यहाँ पर आती है। तो चलिए उनके बारे में अब एमसीक्यूज के थ्रू हम शुरू करते हैं। चलिए बात करते हैं इसके जो नोट्स हमने थोड़े से बनाए हुए हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो आपने एक बेसिक चीज याद रखनी है GANDERBAL के बारे में। GANDERBAL में पहले एक होता था स्प्रिंग, ठीक है, एक स्प्रिंग होता था और उसी के ऊपर से इसका नाम पड़ा हुआ है और इस स्प्रिंग का नाम होता था गांधर्व भवन। ठीक है, और ये टाइम the time Gandharva भवन नाम चेंज होकर क्या हो गया, GANDERBAL पड़ गया। पास में अगर बात की जाए GANDERBAL को gateway to Central Asia भी कहा जाता था। ठीक है, क्या कहा जाता है, in the past the GANDERBAL was known by the gateway to Central Asia. ठीक है, और ये फिर इंपॉर्टेंट स्टेशन होता था जो हमारे हिस्टोरिक सिल्क रूट के बीच में आता था। इस्लामिक इन्फ्लुएंस हमारे कश्मीर में जो है GANDERBAL की वजह से जो है बढ़ा। क्यों? हजरत शाह हमदानी, ठीक है, रिंचन शाह जो हमारे फर्स्ट मुस्लिम रूलर थे कश्मीर के, मिर्जा हैदर दुगलत वगैरह जो है ये भी हमारे कश्मीर में कहां से आए हैं, GANDERBAL से आए हैं। ठीक है, तभी हमारे यहाँ पर इस्लामिक इन्फ्लुएंस में GANDERBAL का बड़ा ज्यादा अपना जो है योगदान भी आप कह सकते हो। ठीक है, पहले GANDERBAL को सिंध वैली भी कहा जाता था, ये भी याद रखना। ठीक है, GANDERBAL में ही सिंध वैली आती थी क्योंकि यहाँ पे सिंध रिवर होती थी। चलिए अब आगे, GANDERBAL जो है ये बड़ी सेक्रेड पिलग्रिमेज साइट्स के लिए जो आती है, इनका नाम आता है, जिसमें आपको पता है खीर भवानी टेम्पल जो है सबसे पहले आएगा। ठीक है, चलिए अब आगे फिर अब बात करते हैं GANDERBAL जो है हमारे श्रीनगर से हमारे साउथ में आता है। अब इसके बॉर्डर्स की अगर बात की जाए, ठीक है, अगर बॉर्डर्स की बात की जाए श्रीनगर इसके साउथ में आता है, बांदीपुर इसके नॉर्थ में आता है, कारगिल इसके नॉर्थ ईस्ट में, अनंतनाग जो है इसके साउथ ईस्ट में, और बारामूला कहां पर आता है, साउथ वेस्ट में। फिर इसके चार एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक्स आते हैं, GANDERBAL, कंगन, लार और वकूरा। ठीक है, चार एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक्स आते हैं इसके, GANDERBAL, कंगन, लार और वकूरा। और सिंध नाला जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, इसमें GANDERBAL में सबसे इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो वाटर स्ट्रीम है। और सिंध नाला अगर आपको पता होगा ये ट्रिब्यूटरी भी आती है किसकी, झेलम रिवर की। और सिंध नाला के ऊपर ही जो है क्या है, बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स भी बने हुए हैं। ठीक है, कहां पर, हमारे इसमें GANDERBAL में। अब इसके जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन आते हैं GANDERBAL में, उसके बारे में बात करते हैं, वो कौन कौन से आएंगे। ठीक है, सबसे पहले आता है हमारा lower Sindh hydro electric power project जो GANDERBAL में ही आता है। Upper Sindh hydro electric power project जो हमारे कंगन में आता है। Upper Sindh hydro electric power project वो सेकंड है, वो आता है सुंबल में। ठीक है, ये सब इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में काम आते हैं और ये किसके ऊपर है, सिंध नाले के ऊपर बने हुए हैं। चलिए अब आगे, और सिंध नाले का पानी जो है पूरे के पूरे श्रीनगर को भी दिया जाता है और उसको कहा जाता है रंगील वाटर ट्रीटमेंट प्लांट। ठीक है, ये भी पता चल गया आपको। चलिए अब आगे, अब इसकी जो है लेक्स कौन कौन सी आती है, मानसबल, गंगबल, ठीक है, ये सब हमारे यहां पर आता है। और वर्ल्ड फेमस हरमुख माउंटेन भी हमारे यहीं पर आता है, GANDERBAL डिस्ट्रिक्ट में ही आता है। विशंसर लेक, गदसार लेक, ये सब यहां पर आती है। चलिए अब इसकी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस के बारे में बात किया जाए, पहला इसका जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन आता है वो आता है थजीवस ग्लेशियर। ठीक है, इन सबके ऊपर क्वेश्चंस हमने करवाने हैं तो आप उसकी टेंशन नहीं लीजिए। ठीक है, थजीवस ग्लेशियर, खीर भवानी टेम्पल आ गया हमारा, गडसार लेक, नीलगढ़ आ गया हमारा, ठीक है, मानसबल लेक आ गया, बाबा नगरी वंगात, सोनामर्ग, अमरनाथ केव, कमर साहिब और बाबा हैदर और नरनाग। ठीक है, ये सब इसकी क्या आ गई हमारी, क्या कहते हैं, टूरिस्ट डेस्टिनेशन। अब चलिए जिसके लिए आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं एमसीक्यूज, उसके ऊपर क्वेश्चंस करते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, Gandar Bhavan which is believed to be the original name of the GANDERBAL is basically है। बताइए इसका क्या आंसर आएगा। गांदर भवन जो है ओरिजिनल नेम जो है GANDERBAL का, ये आपने याद रखना है। ठीक है, गांदर भवन इसका ओरिजिनल नेम था, ओरिजिनली क्या था ये, ये आएगा option number D spring. Originally Gandar Bhavan क्या था, पहले एक स्प्रिंग था, ठीक है, जिसके ऊपर GANDERBAL का नाम पड़ा हुआ है। दूसरा question, in which year GANDERBAL district was formed. जो आप jk 16 डिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं ये कौन से साल में बनी थी, बताइए इसका क्या आंसर आएगा। Option number A, B, C या डी। ठीक है, बताइए 2007, 8, 9 या 10। बताइए सेकंड क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा। इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए 2007 आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which lake is known as a supreme gem of all Kashmiri lakes. ठीक है, कौन सी इनमें से लेक है जिसको कहा जाता है supreme gem of all Kashmiri lakes. देखिए क्या आंसर आएगा इसका, मानसबल, GANDERBAL, डल लेक या Wular lake. Option number A, B, C या डी, बताइए इसका क्या आंसर आएगा थर्ड का। इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए मानसबल। ठीक है, एक और चीज मैं आपको बता दूं, मानसबल जो लेक है ना, मानसबल लेक के बारे में याद रखना, it is the derivative of Mansarovar lake.
ठीक है, it is a derivative of Mansarovar lake. कौन सी लेक आती है? मानसबल लेक। और ये कहां पर आती है? हमारी GANDERBAL डिस्ट्रिक्ट में। चलिए अब आगे next question, Manasbal lake also holds the record of, बताइए मानसबल लेक को और कौन सा रिकॉर्ड दिया गया है जो हमारे विकिपीडिया तक ने उसको क्या दिया हुआ है, एक्नॉलेज किया हुआ है? Largest lake of India, cleanest lake of India, deepest lake of India या ग्रेटेस्ट लेक ऑफ इंडिया? बताइए फोर्थ क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा? मानसबल लेक को कौन सा रिकॉर्ड आता है? वो आएगा option number C, deepest lake of India. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आंसर आएगा इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर, Manasbal lake is situated in which village of GANDERBAL? अब ये अच्छा क्वेश्चन है, GANDERBAL की भाई कौन सी विलेज में जो है अब हमारी क्या आती है, मानसबल लेक आती है। या तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि मानसबल लेक कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आती है, वो तो हमें पता है क्या आएगा GANDERBAL. अब हमने बताना है विलेज कौन सी आती है। बताइए फिफ्थ क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए सफापुरा। ठीक है, सफापुरा विलेज में आती है हमारी मानसबल लेक। चलिए next question, which place in GANDERBAL is known by known as the wicker hub of Kashmir? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भाई ये, क्या पता आपसे jkssb में यही क्वेश्चन पूछा जाए, कोई भी exam हो सकता है। विकर हब ऑफ कश्मीर कौन सी जगह को कहा जाता है? सफापुरा, सुंबल, शेर पथरी या option number D GANDERBAL town? बताइए इसका क्या आंसर आएगा सिक्स क्वेश्चन का। इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी शेर पथरी। ठीक है, क्या आएगा इसका? ऑप्शन नंबर सी आएगा शेर पथरी। चलिए next question, the name of the wetland located in Sher Pathri is. अब GANDERBAL का जो हमने अभी शेर पथरी के बारे में पढ़ा है, तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है इसमें कौन सा वेटलैंड आता है। ठीक है, कौन सा वेटलैंड आता है? Option number A Shalabagh wetland, Sher Pathri wetland, Anchal wetland या बर्ड वॉचिंग वेटलैंड। इसका आएगा as expected option number A Shalabagh wetland. ठीक है, शालाबाग वेटलैंड आएगा इसका। चलिए next question, the main river of the GANDERBAL district is, बताइए इसका क्या आंसर आएगा? कौन सी मेन नदी है हमारे GANDERBAL डिस्ट्रिक्ट की? अभी हमने किया इसके बारे में, सिंध, लीडर, पुछ या द्रास। बताइए इसका क्या आंसर आएगा एट्थ का। इसका आएगा option number A Sindh river आएगा इसका। ठीक है, सिंध नाला भी इसको कहा जाता है और आपको पता है सिंध नाला क्या आता है, ये आता है ट्रिब्यूटरी। ठीक है, it is the tributary of which river? It is the tributary of Jhelum river. अब बात करते हैं सोर्स क्या है, आपको पता है इसका सोर्स क्या आता है, वो आपने मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, which is the source of the Sindh river. ठीक है, झेलम रिवर का तो हमें पता है कौन सा सोर्स आता है, वो आता है एक स्प्रिंग। चलिए अब the meaning of the name of Harmukh mountain is, Harmukh mountain का नाम का मतलब क्या आता है? ऑप्शन नंबर है डियाडम, डियाडम होता है जटाएं, डियाडम ऑफ हर, हरा या हर आ गया हमारे, जटा ऑफ शिव, डमरू ऑफ शिव या रेजिडेंस ऑफ शिव। बताइए इसका क्या आंसर आएगा, ए बी सी या डी?
हरमुख माउंटेन के नाम का क्या मतलब आता है? डियाडम, जटा, डमरू या रेजिडेंस ऑफ शिव? इसका आएगा option number A, diadem of Har. ठीक है, डियाडम ऑफ हर इसका आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं अब। Yamsar is the other name of which lake? Yamsar, पहले तो भाई क्वेश्चन आता है यमसार का मतलब क्या है? ठीक है, यमसार जो लेक आती है, यमसार लेक का मतलब होता है लेक ऑफ यम। ठीक है, इसको लेक ऑफ डेथ भी कहा जाता है। तो बताइए ये कौन सी लेक आती है भाई? गंगबल, किशनसर, नंदकूल या गतसार? बताइए इसका क्या आंसर आएगा टेंथ का? इसका आएगा option number D, Gadsar lake. ठीक है, क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी आएगा, गटसार लेक। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं अब। Which of the following lake is known as the lake of death? ठीक है, लेक ऑफ डेथ किसको कहा जाता है भाई, बता दीजिए इसका भी आंसर अब। Option number A Gangbal, Kishansar, Nandkul या गटसार। बताइए इसका क्या आंसर आएगा इलेवेंथ का? इसका आएगा ऑप्शन नंबर डी, गटसार। ठीक है, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया था, यमसार भी कहा जाता है इसको, गटसार, या इसका क्या मतलब आता है, लेक ऑफ डेथ भी कहा जाता है इसको। चलिए अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। The Kashmiri meaning of Gadsar lake is, चलिए अब इसका कश्मीरी नाम बताइए भाई, कश्मीरी नाम का मतलब क्या है इसका? गटसार जो है कश्मीरी नाम है, ठीक है, तो उसका कश्मीरी मीनिंग क्या आता है? Lake of trouts, lake of happiness, lake of fishes या लेक ऑफ मिडोस? बताइए इसका क्या आंसर आएगा? ए, बी, सी या डी, बताइए क्या आंसर आएगा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का? इसका आएगा option number C, lake of fishes. और यहां पर कौन सी ज्यादा फिश पाई जाती है, वो आता है आपका ब्राउन ट्राउट्स। ठीक है, ब्राउन ट्राउट्स इसका जो है यहां पे सबसे ज्यादा पाई जाती है। Gangbal lake is known by which name? बताइए अब इसका नाम क्या आएगा? ठीक है, जो गंगबल लेक है, ठीक है, जो गंगबल लेक है उसको और किस नाम से जाना जाता है? हरमुख गंगा, छोटी गंगा, एनक्लोज गंगा या नीली गंगा? बताइए इसका क्या आंसर आएगा भाई थर्टींथ का? इसका आएगा option number A, Harmukh Ganga. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which lake in Bandipora has a meaning of lake of Nandi? ठीक है, बांदीपुरा में कौन सी लेक है जिसका मतलब आता है, नाम का मतलब है लेक ऑफ नंदी? गंगबल, नंदकूल, डल या वुलर? बताइए अब इसका क्या आंसर आएगा। इसका अगर आपको पता होगा, इसका ऑप्शन नंबर बी आता है नंदकूल। ठीक है, चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन के ऊपर। Which mountain is known as a Kailash of Kashmir? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भाई, ये बड़ी बार पूछा गया। jkssb ने इस क्वेश्चन को बड़ी बार पूछा हुआ भाई। jkssb के जूनियर असिस्टेंट लगा लो या कोई भी आप exam लगा लो, वहां पर यहां तक कि JKpsc ने भी पूछा हुआ है भाई।
अपने केएस के exam में भी ये पूछा था। हाँ वो बात अलग है, ये 2018 के क्वेश्चन में उन्होंने पूछा था, 2018 का जो केएस का exam हुआ था। अब बताइए इसका क्या आंसर आएगा? कैलाश ऑफ कश्मीर किसको कहा जाता है? इसका आएगा option number A, Harmukh mountains. ठीक है, हरमुख माउंटेन को क्या कहा जाता है? कैलाश। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे आपका वो है ना परमंडल, परमंडल को क्या कहा जाता है? छोटा काशी कहा जाता है। उसी तरह जो हरमुख माउंटेन्स हैं इनको क्या कहा जाता है? कैलाश ऑफ कश्मीर कहा जाता है। ये आपने याद रखना भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं अब। Which lake in GANDERBAL means the lake of Vishnu? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये फिर से। लेक ऑफ विष्णु कौन सी लेक आती है भाई बताइए? GANDERBAL में ही आती है ये, तो बताइए इसका क्या आंसर आएगा सिक्सटींथ क्वेश्चन का। इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए विशनसर। ठीक है, विशनसर लेक इसका आंसर आएगा। चलिए अब आगे, Vishansar lake is the source of the which of the following river? ये भी अच्छा क्वेश्चन है। इनमें से कौन सी नदी का विशनसर लेक को सोर्स माना जाता है या वो है किशन गंगा, झेलम, पुंछ रिवर या कुद रिवर? बताइए इसका क्या आंसर आएगा। और कुद तो आएगा नहीं यहां पर, पुंछ रिवर भी नहीं आ सकता, तो आपने ए या बी में से बताना है, तो क्या आंसर आएगा इसका? Option number A Kishan Ganga. ठीक है, क्या आएगा? किशन गंगा इसका आंसर आएगा। चलिए एटीन्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Which lake is known as a lake of Krishna? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन तो सारे ही अच्छे होते हैं भाई, जो exam में आता हो वो तो हमारे लिए आगे ही अच्छा होता है। तो बताइए विशनसर, किशनसर, गटसार या किशन गंगा, इसमें से हमने बताना है कौन सी लेक को लेक ऑफ कृष्णा कहा जाता है। तो बताइए इसका क्या आंसर आएगा। इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए आएगा कृष्णसर। और अगर आपको ये पता होगा ये कहां पर है, सोनामर्ग में। ठीक है, ये सोनामर्ग में आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं अब। Which river lies at the left bank of a Wangath river which is a tributary of Sindh river? Question को पढ़िए अच्छी तरह से। जो वंगाथ रिवर आती है ना, ठीक है, वंगाथ रिवर के लेफ्ट बैंक में ये रिवर क्या करती है, है, ठीक है, और ये फिर आगे ट्रिब्यूटरी बन जाती है सिंध रिवर की। बताइए क्या आएगा? ठीक है, कोटा, कंगन, नरनाग या नीलनाग, बताइए इसका क्या आंसर आएगा। और यहां पे रिवर नहीं आना था भाई, ये वाटर बॉडी आना था। ठीक है, यहां पे वाटर बॉडी आना था, या विच बॉडी भी आप कह सकते हो। थोड़ा क्वेश्चन गलत हो गया हुआ है यहाँ पर, रिवर तो नहीं आएगा इसका। ठीक है, इधर यहां तो वाटी बॉडी आना था या वाटर बॉडी आना था, तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी नरनाग। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसका, नरनाग आएगा। चलिए ट्वेंटी के ऊपर, which village in GANDERBAL is believed to be the dedicated to ancient Nag tribe of Kashmir? ठीक है, क्या क्वेश्चन है? अगर आपको पता होगा ये जो नागास है ना, ये जो नाग्स हैं, ठीक है, ये these Nagas are the original inhabitants of Kashmir, ठीक है, they are the original inhabitants of Kashmir. ये आपको पता है ना, एक जलोद भावा करके राक्षस होता था जिनकी एट्रोसिटीज से हमारे क्या नाम है, जो कश्यप ऋषि थे उन्होंने क्या किया था, उसको पूजा की थी वहां पे कश्मीर में से, वो सती सारस लेक को ड्रेन करने के लिए। एक्चुअली कौन से ट्राइब ने उनको अप्रोच किया था, वो ये नागास ट्राइब ही थे, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए, कौन सी ऐसी विलेज है GANDERBAL में जो बिलीव की जाती है ये नागा ट्राइब जो है कश्मीर के उनको डेडिकेटेड है। बताइए, नरनाग, कोटा विलेज, कंगन या मटन? बताइए ट्वेंटी का क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए नरनाग, ठीक है, नरनाग आएगा इसका। चलिए अब आगे, अब यहां पे नरनाग जो विलेज की बात चल रही थी ना, ठीक है, जो नरनाग विलेज की बात चल रही थी, यहीं पर एक नरनाग टेंपल है, ठीक है, यहीं पर एक नरनाग टेंपल है। तो आपने बताना है कि भाई वो किन्होंने बनाया था, ठीक है, वो किन्होंने बताया था, अवंती वर्मन, शंकर वर्मन, कोटा रानी या ललितादित्य मुक्तापीडा। तो बता दीजिए इसका क्या आंसर आएगा, ठीक है, तो इसका आएगा option number D, Lalitaditya Muktapida. और यहां से आपने अब कमेंट सेक्शन पे बताना है कि ये जो ललितादित्य मुक्तापीडा थे ये कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। वैसे तो आपको ये आता होगा, ठीक है, कौन सी डायनेस्टी से ये बिलोंग करते थे ये आपने कमेंट सेक्शन पे बताना है। चलिए ट्वेंटी सेकंड के ऊपर, ठीक है, अब ये क्वेश्चन अच्छा है। अगर आप कभी GANDERBAL के बारे में पढ़ेंगे ना विकिपीडिया से, वहां पर टोटल आती है आठ लेक्स जो उन्होंने मेंशन की हैं। ऐसे तो बड़ी है वहां पे, मेजर जो विकिपीडिया के द्वारा जो रिकॉग्नाइज्ड है वो मेजर वहां पे आठ लेक्स हैं। और वो आठ लेक्स की ना दो तरह की कैटेगरी आती है, एक आती है एल्पाइन, ठीक है, एक आती है एल्पाइन लेक, दूसरी आती है प्लेन लेक। कौन सी आती है दूसरी? प्लेन। अब इनमें से हमने बताना है इनमें से कौन सी लेक जो है एल्पाइन लेक नहीं आती है, गडसार, गंगबल, मानसबल या सतसार। बताइए इसमें से क्या आंसर आएगा ट्वेंटी सेकंड का, ठीक है, इसमें से बताइए क्या आंसर आएगा। इसका आएगा option number C, Manasbal lake, ठीक है, क्या आएगा? मानसबल, क्योंकि ये क्या है, प्लेन लेक आती है वहां की, ठीक है, ये क्या है वहां की प्लेन लेक है। चलिए ट्वेंटी थर्ड के ऊपर, GANDERBAL holds the distinction of grave town of Kashmir due to which town, ठीक है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। अगर आपसे ये पूछा जाए which district is known as the grape town of Kashmir, ठीक है, which district is known as the grape town of Kashmir, वो कौन सी आएगी? GANDERBAL आएगी, ठीक है। अब भाई वहां पर कौन सी जगह है, कौन सी विलेज है जहां पर सबसे ज्यादा वहां पे ग्रेप उगाए जाते हैं या अंगूर उगाए जाते हैं? अब बता दीजिए भाई वो कौन सी आती है? GANDERBAL, लार, तुलमुला या ऑप्शन नंबर डी कंगन। बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी लार, ठीक है। लार जो है ये विलेज है जिसकी वजह से GANDERBAL को grape town of Jammu and Kashmir बोला गया। Next question, the sacred Kheer Bhawani temple is located in which village of the GANDERBAL? अच्छा क्वेश्चन है भाई ये, ये तो हमें पता है कि जो हमारा क्या कहते हैं माता खीर भवानी का मंदिर है वो कहां पर आता है? वो GANDERBAL में है, ठीक है। कोई ही होगा जम्मू कश्मीर का जिनको माता खीर भवानी के बारे में नहीं पता होगा, पर यहां से एक भाई jkssb आपसे ऐसा क्वेश्चन भी पूछ सकता है, आप बताइए वो कौन सी विलेज है, ठीक है, वो कौन सी विलेज है GANDERBAL की, वो कौन सी विलेज है जहां पर माता खीर भवानी टेम्पल आता है? बताइए इसका आंसर ए, बी, सी या डी, बताइए क्या आंसर आएगा इसका। इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए तुलमुला, ठीक है, क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए आएगा तुलमुला। चलिए next question, which tourist place in GANDERBAL was once known by the gateway of the ancient Silk Road? ठीक है, कौन सा टूरिस्ट प्लेस आता है, ठीक है, कौन सा टूरिस्ट प्लेस है GANDERBAL में जो पहले gateway of ancient Silk Route कहा जाता था, जो कश्मीर को तिब्बत, हमें पता है कि GANDERBAL को पहले क्या कहा जाता था, gateway of ancient Silk Route या गेटवे ऑफ ये कहा जाता था। अब वो कौन सी जगह, जैसे अभी हमने वो किया ना लार के बारे में, लार की वजह से जो है GANDERBAL क्या है, एप्पल वो आती है, ग्रेप टाउन आता है जम्मू एंड कश्मीर का, तो यहां पर भी तो कोई एरिया होगा ना जिसकी वजह से वो कहा जाता है, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए सोनामर्ग, ठीक है, क्या आएगा? सोनामर्ग इसका आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। अब GANDERBAL is divided into how many tehsils, ठीक है, GANDERBAL जो डिस्ट्रिक्ट है इसको कितनी तहसील्स में डिवाइड किया गया है? सिक्स, सेवन, एट या टेन, इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए सिक्स, ठीक है, सिक्स आंसर आएगा इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which educational institute lies in the GANDERBAL district? वैसे इतना मतलब क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, पर चलिए अब नॉलेज की बात कर ही रहे हैं तो फिर सारा कुछ पता होना चाहिए ना। बताइए कौन सा एजुकेशन इंस्टीट्यूट आता है यहाँ पर? University of Kashmir, IGNOU, central university या एलपीयू? बताइए ट्वेंटी सेवेंथ का क्या आंसर आएगा?
इसका आएगा option number A Central University of Kashmir. चलिए twenty twenty eighth question, which shrine is located in Tulmula of GANDERBAL? ठीक है, जो तुलमुला डिस्ट्रिक्ट आती है इनमें से और कौन सा वहां पे श्राइन आता है? ठीक है, कमर साहिब, शेख साहिब, रुपैया आलम या मोमिन इलाका। बताइए इसका क्या आंसर आएगा? ठीक है, इसका आएगा ऑप्शन नंबर एक कमर साहिब। ठीक है, कमर साहिब आंसर आएगा इसका। चलिए ट्वेंटी नाइन्थ के ऊपर, द पार एंड बल, एक्चुअली क्या है? परिबल। ठीक है, परिबल विलेज आती है GANDERBAL में। परिबल जो है दो नाम से बना हुआ है, पार और बल। ठीक है, अब इसके मतलब क्या है? ठीक है, अब इसके मतलब क्या आते हैं पर और बल का? पहला ऑप्शन है लक्कड़ और पानी, option number B chisels and river side, option number C flowers and lakes, या option number D fairies and meadows. अब बताइए इसका क्या आंसर आएगा? इसका आएगा option number B chisels and river side. ठीक है, चिसल्स एंड रिवर साइड आएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, which of the following is not a village of GANDERBAL? बताइए इसका क्या आंसर आएगा। ठीक है, इनमें से कौन सी जगह जो है विलेज नहीं आती है GANDERBAL में? हरिपुरा, शालाबाग, परालकोट या ऑप्शन नंबर डी वकूरा। बताइए इसका आएगा option number A, option number C आएगा परालकोट। क्यों भाई? ये कहां पर आती है? पुंछ में आती है। ठीक है, पुंछ में है तभी परालकोट नहीं आएगा। थर्टी फर्स्ट के ऊपर चलते हैं, which district of Jammu and Kashmir is known as a district of lakes? एक और क्वेश्चन इसके लिए, वैसे तो हमें पता है इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर तो GANDERBAL ही आएगा। ठीक है, इसका तो GANDERBAL ही आएगा, पर यहां से आपका एक और क्वेश्चन आ गया ना कि भाई डिस्ट्रिक्ट ऑफ लेक्स कौन सी आती है, वो कौन सी आएगी? GANDERBAL डिस्ट्रिक्ट हमारी। ठीक है, और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी लेक है आप अगर कहो तो वो आएगी मानसबल लेक, जो डीपेस्ट लेक ऑफ इंडिया भी है। ठीक है, अब बताइए इसमें से कौन सा जो ग्लेशियर है हमारे GANDERBAL डिस्ट्रिक्ट में आता है? थजीवस, कोलाहोई, बीशम या हलदार। बताइए थर्टी सेकंड, थर्टी सेकंड का क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए थजीवस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, which of the following is a tributary of Indus river? बताइए अब इसका, इनमें से कौन सी नदी जो है हमारी ट्रिब्यूटरी है झेलम रिवर की, ओ सॉरी इंदस रिवर की? नीलगढ़, गडसार, जरोखा या नीलम। बताइए थर्टी थर्ड का क्या आएगा? Option number A, B, C या डी।
इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए नीलगढ़। ठीक है, next question, district GANDERBAL has how many assembly constituencies? Jammu and Kashmir assembly की हमारी कितनी यहाँ पर सीटें आती हैं बताइए। इसका आएगा ऑप्शन नंबर बी टू। ठीक है, टू आएगा। और आज की हमारी सेशन का लास्ट क्वेश्चन है शायद ये, नहीं दो बचे हैं। Select the pair of seats from GANDERBAL. ठीक है, अब बताइए जो हमने दो असेंबली सीटें की हैं, दो असेंबली सीटें अभी हमें पता चला ना GANDERBAL की, और वो कौन कौन सी आती है? सोनामर्ग और कंगन, कंगन और त्राल, कंगन और GANDERBAL, या कंगन और मानसबल। बताइए थर्टी फिफ्थ का क्या आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी कंगन और GANDERBAL. ठीक है, और GANDERBAL का एक मेरे हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने लास्ट में रखा था, और ये बड़ा है भी अच्छा क्वेश्चन है। पहले GANDERBAL को क्या कहा जाता था? GANDERBAL प्रीवियसली रिनेम्ड एज या रिमेन्ड एज क्या आएगा? सीएम्स कॉन्स्टिट्यूएंसी, शायरी का डेरा, लैंड ऑफ इंटेलेक्ट्स या लैंड ऑफ इंजीनियर्स। बताइए इसका क्या आंसर आएगा? इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए सीएम्स की कॉन्स्टिट्यूएंसी। ठीक है, मैक्सिमम जो सीएम्स हमारे जम्मू एंड कश्मीर में ऐसा कहा जाता था, कहां से आते थे? GANDERBAL से। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज आपकी जो है GANDERBAL डिस्ट्रिक्ट के 36 क्वेश्चन जो है खत्म होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ jk 17 किश्तवाड़ में हमने करना है। तो thank you guys, God bless you. और आपके कोई भी अगर क्वेरीज होंगी, कोई भी क्वेश्चंस वगैरह होंगे, आप कमेंट सेक्शन में उसको पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों।